Good morning students. Students, today we will study Unit 3 and in Unit 3 we will study Poem 1. The name of our poem is My Shadow. So, what do you mean by shadow? Yes, shadow मतलब परछाई। हम जहाँ भी जाते हैं और आसपास जब लाइट कम हो तब जो हमारी बॉडी होती है वही हम सामने हमारी सेम बॉडी को देखते हैं जो हमारे से भी बहुत टॉल होती है। सो शैडो मतलब परछाई। So we will read and recite this poem that is My Shadow. So let us start our poem. So before beginning with our poem, let us read something. Do you know whenever there is light, someone follows you? Have you ever wondered who it is? तो इसमें क्या पूछ रहे हैं कि जब भी लाइट होती है और हम कहीं चल रहे होते हैं तब हमारे पीछे पीछे हमारे साथ भी कोई हमें पीछा करता है, हमारा हमें फॉलो करता है। तो वो क्या चीज़ है, हमें कौन फॉलो करता है, कभी सोचा है? Yes, it is our shadow. हम जब भी चलते हैं तब हमारे साथ साथ हमारा शैडो भी फॉलो करता है, हमारा शैडो भी हमारे साथ चलता है। शैडो मतलब परछाई। So as you can observe in this picture, there is a boy who is holding a torch. So उसका जो टॉर्च उसने पकड़ा है और वो अपना हाथ टॉर्च की लाइट के ऊपर रख रहा है, तो उसका जो पूरा शैडो है वो सामने दिख रहा है, ब्लैक कलर का होता है। Shadow is always dark in colour. So वो पूरा डार्क कलर में होता है और हम जैसे होते हैं, हमारी बॉडी जैसे होती है, वही सेम टू सेम हमारा शैडो होता है। So let us recite the poem. Yes, so unit 3 poem 1 My Shadow. So let us read and enjoy. Yes, I have a little shadow that goes in and out with me. मतलब मेरे पास एक लिटिल शैडो है, मेरा शैडो मेरे पास एक छोटा सा परछाई है मेरी, और वो परछाई हमेशा अंदर और बाहर मेरे साथ हमेशा चलती रहती है। तो मेरी जो परछाई है वो बहुत छोटी है और हमेशा मेरे पास मेरे साथ चलती है। कभी मैं बाहर जाऊं अंदर आऊं, हमेशा मेरे साथ ही रहती है। And what can be the use of him is more than I can see. मतलब मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ उसका होता ही है, मेरी शैडो मेरी परछाई हमेशा मेरे साथ होती ही है।
He is very very like me from the heels up to the head. मतलब मेरी जो शैडो है, मेरी परछाई है, वो एकदम मेरे जैसी ही है, मेरे जैसी सेम टू सेम है। ऊपर से नीचे, ऊपर से लेके नीचे तक मेरी शैडो, मेरी परछाई बिल्कुल मेरी तरह सेम है। So as you can observe in this picture there is a boy as you can see. तो जो बॉय है वो देखो कैसे वो डांस टाइप कर रहा है, उसके हाथ ऐसे हैं, उसके पैर देखो ऐसे हैं, तो वो कैसे कर रहा है। और उसकी शैडो देखो पीछे जो कि डार्क ब्लैक कलर में है, तो उसकी शैडो जो परछाई है, बॉय की परछाई, वो कुछ इस तरह दिखती है जो बहुत बड़ी होती है बॉय से, लेकिन बॉय की तरह ही दिखती है। जैसा बॉय दिखता है वैसे ही उसकी परछाई भी सेम होती है, बट फ़र्क इतना ही है कि जो शेडो है, जो परछाई है, वो बॉय से टॉल हो रही है, जो बहुत ऊंची है। एंड सेकेंड पिक्चर में हम देख सकते हैं there is a girl, so who is on the bed. वो अपने बेड के पास जा रही है और जो गर्ल है वो भी अपनी शेडो, अपनी परछाई बेड के ऊपर देखती है, जो बिल्कुल गर्ल की तरह है। और शैडो का कलर कौन सा होता है? यस, शैडो का कलर डार्क होता है। शैडो का कलर ग्रे, डार्क ब्लैक होता है। उसका कोई कलर नहीं, वाइट, येलो, ग्रीन ऐसा कोई कलर नहीं होता। बट शैडो का कलर कैसा होता है? डार्क होता है, डार्क ब्लैक या डार्क ग्रे होता है। किसका? शैडो का। So as we can see that जहाँ पे थोड़ी लाइट पड़ती हो तो हम जैसे दिखते हैं वैसे ही वैसी चीज़ कोई और भी हमारे सामने हमारे साथ साथ चलती है, और उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं शैडो, मतलब हमारी परछाई। जो जैसे हमने देखा ये बॉय है उसकी भी सेम टू सेम परछाई उसको पीछे दिख रही है, एंड जो गर्ल है उसकी खुद की भी परछाई उसको कहाँ दिख रही है? करेक्ट, उसके बेड पर। So and I see him jump before me when I jump into my bed. तो जैसे कि लड़की बोल रही है कि मेरे से पहले मैं जब बेड के ऊपर बैठूं, मैं जब बेड पे चढ़ूं तो मेरे से भी पहले मेरी शेडो आ जाती है। So as we can see in this picture, जो गर्ल है वो अपनी बेड के पास जा रही है और वहाँ पे चढ़ रही है, बट वो गर्ल के पहले ही कौन चढ़ा हुआ है? हमें कौन दिख रहा है पिक्चर में? यस, हमें गर्ल की शैडो दिख रही है, गर्ल की परछाई दिख रही है। तो गर्ल बोलती है कि जब तक मैं बेड पे कूदूं उससे पहले ही, मेरे से पहले ही मेरी शैडो कूद गई मेरे बेड पर।
Now moving further, the funniest thing about him is the way he likes to grow. मतलब इसमें फनीएस्ट थिंग क्या है शैडो की? फनीएस्ट थिंग मतलब हंसाने वाली चीज़ क्या है शैडो की, कि वो किस तरह बड़ा होता जा रहा है। हम जो होते हैं उससे भी बड़ी हमारी शैडो होती है, तो वो बहुत फनी लगती है। हम अगर हमारी हाइट मीडियम है या छोटी है तो कई गुना ज़्यादा बड़ी हमारी शैडो होती है। मतलब हमारी शैडो जो होती है वो हमारे जैसी तो होती है, पर उस वो हमारे से बड़ी होती है, उसकी हाइट वो होती है, वो टॉल होती है। तो ये बहुत फनी लगता है कि हम जो छोटे होते हैं और शैडो हमारे से बड़ी होती है। So this is a funniest thing. क्या है फनीएस्ट थिंग? कि वो कैसे बढ़ती है, कैसे ग्रो होती है। Not at all like proper children which is always very slow. मतलब जैसे छोटे बच्चे होते हैं वो धीरे धीरे बड़े होते हैं। आज एक छोटा बेबी है वो धीरे धीरे वन ईयर का होता है, टू इयर्स का होता है, तो वो जब धीरे धीरे बहुत बड़ा होता है तब उसकी हाइट बढ़ती है, तब वो बेबी बड़ा होने लगता है। तो उसमें टाइम लगता है एक बेबी को बड़ा होने में। पर शैडो में ऐसा नहीं है, शैडो तो बड़ी होती ही जाती है, उसमें कोई उसको शैडो में बड़े होने के लिए उसे टाइम नहीं लगता है। For he, for he sometimes shoots up taller like an Indian India rubber ball. क्या है? For he sometimes shoots up taller like an India rubber ball. He मतलब यहाँ पे शैडो को बोला गया है कि इसमें बोल रहे हैं पोइट की शैडो कैसे बड़ी होती जा रही है, इंडिया रबर बॉल की तरह। India rubber ball is a type of ball जो बहुत ही उसको बाउंस करने पर, उसको फेंकने पर बहुत ऊंचा उछलता है, वो बहुत ऊंचा ऊपर आता है। तो उसी तरह हमारी शैडो जो है वो बहुत ही ऊपर तक आती है, बहुत टॉल होती है। ज़्यादातर हमारी शैडो छो-, छोटी नहीं होती, हमारी शैडो एकदम टॉल, एकदम बड़ी होती जाती है। किसके जैसे? इंडिया रबर बॉल की जैसे। जैसे कि बॉल को उछालने पर इतना ऊपर जाता है, which ball? India rubber ball. तो उसे जब हम उछालते हैं, उसको जब फेंकते हैं ज़मीन पर, बाउंस करते हैं, तो वो बहुत ही ऊंचा उछलता है। Similarly our shadow also grows taller like India rubber ball.
And he sometimes gets so little that there's none of him at all. और समटाइम्स कभी कभी हमारी शैडो इतनी छोटी हो जाती है कि वो बिल्कुल ही नहीं दिखती है। सो, इसमें क्या बोल रहे हैं कि हमारी शैडो जो है उसकी फनीएस्ट थिंग ये है कि वो बहुत अजीब तरीके से ऊपर ऊपर ऐसे टॉल होके ग्रो हो जाती है और ये बहुत स्पीड में ग्रो होती है, वो स्लो ग्रो नहीं होती है। जैसे चिल्ड्रन ग्रो होते हैं, जब बच्चे बड़े होते हैं तो उन्हें कैसे टाइम लगता है, वन ईयर्स के, टू इयर्स के, थ्री इयर्स के, धीरे धीरे वो ग्रो होते हैं। पर हमारी शैडो ऐसे ग्रो नहीं होती, हमारी शैडो बहुत स्पीड में ग्रो होती है और वो इतनी टॉल होती है जैसे इंडिया रबर की बॉल, इंडिया रबर बॉल। और वो कभी कभार इतनी छोटी हो जाती है कि वो बिल्कुल दिखती ही नहीं है, जैसे कुछ है ही नहीं, वो बिल्कुल है ही नहीं। One morning very early before the sun I was up. मतलब बॉय बोल रहा है कि मॉर्निंग में, सुबह सुबह सवेरे में, अर्ली मॉर्निंग में जब सन आए, जब सनराइज़ होता है उससे पहले ही मैं जाग गया था, मैं सनराइज़ के पहले जाग गया था। I rose and found the shining dew on every buttercup. मतलब जब मैं उठा तब मैंने क्या ऑब्जर्व किया, मैंने क्या देखा, मैंने शाइनिंग ड्यू देखा on every buttercup. Buttercup एक फ्लावर का नाम होता है और उसका कलर येलो होता है, तो बटर कप एक येलो फ्लावर होता है। और शाइनिंग ड्यू, शाइनिंग ड्यू मतलब कि अगर मॉर्निंग में जो बाहर का जो एटमॉस्फेयर होता है ना वो बहुत ठंडा होता है, तो ठंडक की वजह से मॉइस्चर लग जाती है। मतलब जो आजू-बाजू हमारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं ना वो उसमें थोड़े गीले गीले, थोड़े वेट हो जाते हैं और उसमें वाटर ड्रॉप्स होते हैं। तो वो क्यों होते हैं? क्योंकि आजू-बाजू हमारे एटमॉस्फेयर में अर्ली मॉर्निंग में, आ, कूलिंग रहती है, एटमॉस्फेयर ठंडा रहता है। इसलिए बॉय क्या बोल रहा है कि सनराइज़ के पहले, मतलब सन आने से पहले वो उठ जाता है और वो क्या देखता है, boy observes and found the shining dew on every buttercup. Buttercup जैसे कि मैंने बोला बटर कप एक येलो फ्लावर है, तो बॉय क्या ऑब्जर्व करता है, उस येलो फ्लावर में टाइनी ड्रॉपलेट्स देखता है। मतलब जो फ्लावर होता है उसके ऊपर जो फ्लावर पे एक छोटी-छोटी बूंदें होती हैं पानी की। So boy observes the shining dew on every buttercup. तो हर एक बटर कप में हर एक येलो फ्लावर जो होता है उस पे एक छोटी-छोटी पानी की बूंदें होती हैं। तो वो बॉय ऑब्जर्व करता है, बॉय को पता चलता है।
But my lazy little shadow like an errant sleepy head. So अभी वो क्या है, अब वो बॉय उठ जाता है सनराइज़ के पहले, फिर वो बोलता है कि मैंने येलो फ्लावर के ऊपर छोटे छोटे ड्रॉप्स होते हैं पानी के, वो देखे। But my lazy little shadow like an errant sleepy head, मतलब मेरी शेडो जो है, मेरी परछाई है, वो वो है ही नहीं एक्टिव, तभी दिख ही नहीं रही थी, बहुत इनअटेंटिव है, लाइक स्लीपी हेड, जैसे दिखी ही नहीं मुझे उस टाइम मेरी शेडो, बहुत आलसी है, बहुत इनअटेंटिव है, एक्टिव नहीं है। Had stayed at home behind me and was fast asleep in bed. So इसमें क्या बोल रहे हैं, had stayed at home behind me and was fast asleep in bed. तो बॉय बोल रहा है कि मेरी शेडो बहुत आलसी, बहुत इनएक्टिव है, वो दिखी ही नहीं मेरी शेडो, और वो अभी भी मेरे साथ मेरे घर पर वो बहुत ऐसे आलसी लेजी होके वो सो रही है। सो, क्या बोल रहा है boy, I rose and found the shining dew on every buttercup, but my lazy little shadow like an errant sleepy head. जो बहुत ही इनअटेंटिव, बहुत आलसी है मेरी shadow. Had stayed at home behind me and was fast asleep in bed. तो जैसे कि मुझे नींद आ जाती थी, मैं सो जाता था, उसी तरह मेरी शेडो भी, मेरी परछाई भी सो जाती थी बेड पर। So students, here we end our poem. Now let us see some new words and understand their meaning. So the new words that were used in this poem were India rubber ball. So India rubber ball, what does it mean? It is a ball that can bounce very high. मतलब एक टाइप का बॉल होता है जिसे फेंकने पर, बाउंस करने पर बहुत ऊपर तक जाता है, बहुत ऊंचा उछलता है। That is India rubber ball. Buttercup, buttercup का मतलब a yellow flower. So buttercup एक टाइप का फ्लावर होता है जिसका कलर येलो होता है। थर्ड is errant. Errant मतलब बैड, मतलब बुरा। And last errant sleepy head मतलब कंप्लीटली इनअटेंटिव, मतलब अटेंटिव नहीं रहना, एक्टिव नहीं रहना, बहुत ही लेजी होना, बहुत ही आलसी आलसी वाला रहना। तो लास्ट में जब बॉय बोलता है कि उसकी शेडो बहुत ही एरेंट स्लीपी हेड है, मतलब बहुत ही बुरी तरीके से इनअटेंटिव है, एक्टिव नहीं है, वो भी बॉय की तरह जब बेड पे बॉय सोता है तो वो भी जल्दी से सो जाती है। So students, here we end and here we complete our poem 1 of unit 3, My Shadow. Thank you.